नमस्कार मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका ग्यान लर्नर्स पर और आज हम इस वीडियो में आपका देखने वाले हैं क्लास 9 मैस में जो चैप्टर 2 चल ला है पॉली नॉमियल इसमें एक्ससाइस 2.5 कर रहे थे ठीक है तो हम करेंगे इसमें कोशन नंबर कौन सा कोशन कर रहेंए इसमें 15 वालotine तो देखते हैं क्या कहरा है कोशन में दीक है कह यस एक 파ॉसिबल एक्स्प्रेसन लिखना है एक्स्प्रेसन देना है फॉर aiser के लिए और विंप यह फॉलविंग रेक्टेंगल पिकेए इश पॉलोवीं घृट थिक ओँ फॉलोवगी के लिए इन दोनों के लिए फॉल्लीय कि नीचे दे रहें कि चेए रहें क्या दे रहें रेक्टेंगल और दूसरा design राकेंगल आपका यह है इंट इस देर area are given और इन rectangle का क्या दे रहे है एरिया दे रहे है तो area गिवन है दीए इस वाले rectangle का area आपको यह दे रहे है और second वाले rectangle का जो area है वो आपको यह दे रहे है तो हमें क्या निकालना है पॉसिबल मनलब जो पॉसिबिल्टी हो सकती है expression देना है expression मनलब एक equation मनलब एक कुछ हमको algebraic form में इसको दिखाना है x y के form में ठीके आई बास नमें या a b यहाँ पे a है तो a की form में आएगा कुछ ना कुछ उसी को हमने length और breadth की form में दिखाना है ठीक है express करना है so करना है समझा गया तो length और breadth की form में हमें क्या करना है so करना है express करना है each of the following rectangle in rectangles को और area given है area आपको दे रखा तो देखिए ध्यान से देखिए आपको पता है rectangle यह बना हुआ है ठीक है यह rectangle है rectangle में यह बड़ी वाली side length होती है चोटी वाली क्या होती है breadth opposite side क्या होती है equal होती है यह इसके equal है और यह इसके equal है area आपको दे रखा है rectangle का तो देखिए area जब आपको rectangle का पता है ठीक है तो जब area मालूम है आपको area equal to क्या होता rectangle के रिए area equal to होता है length into breadth तो बाद में इसी से हम comparison करेंगे तो पहले area देख लेते हैं first part में तो first part में देखिए आपको area दे रखा है rectangle का area equal to liquid 25a square minus 35a plus 12 ये आपको क्या दे रखा है area दिया हुआ है ठीक है तो चलिए देखते हैं इसका कैसे इसको करेंगे चलिए देखिए ध्यान से देखिए ये आपको क्या लग रही है quadratic polynomial लग रही है quadratic polynomial क्यों क्योंकि इसमें जो variable कौन है a है और उस variable की maximum power कितनी है 2 है ठीक है maximum power जब 2 होती है यानि कि जो degree है वो 2 होती है तो इसको हम quadratic बोलते हैं तो इसके कितने factor आएंगे दो factors इसके निकलेंगे क्योंकि quadratic है तो quadratic में degree जितनी होगे 2 degree है ना इसलिए इसके दो factors आएंगे ठीक है तो आपको factor करना बता लेता हूँ कौन सा? splitting the middle term से हम split कर सकते हैं break कर सकते हैं कि इसको बीच वाले terms हो तो आपको बताया था कैसे करते हैं घवराइए मत यहाँ पर x कर लीजिए अगर आपको confuse हो रहा है 25 x square 35 x plus 12 ठीक है तो a है कोई confuse नहीं होगा तो 25 किंटू यहाँ करते हैं 12 से तो 25 किंटू अगर मैं 12 से करता हूँ तो आपका आता है 12 5 जा 60 ठीक है कैरी बचा 6 12 2 जा 24 6 हो गया 300 तो 300 के हमको क्या करने है factor करने है कि plus करके क्या आ जाए 35 आ जाए ध्यान दिजिए इस 35 को हम break करेंगे plus करके क्या आना चीए 35 आना चीए किसको break करना है 300 को तो इनको देखिए break करते हैं तो उमें simple सी बात है इसको कर लेता हूँ मैं इसको break करेंगे तो आप कर लेंगे 20 into 15 कर लेंगे आप क्या कर लेंगे जी 20 into 15 ठीके क्योंकि दिखिए 20 और 15 को अगर आप add करेंगे add करेंगे तो कितना आ जाएगा 35 आ रहा दिखिए बिल्कुल सही आ रहा और अगर into करेंगे इनको 15 to 30 and 0 300 आ रहा into करने के बाद आपको आता ही होगा ठीके कितना आएगा 150 आ गया टू वन जा टू फाइब जा टैन जीरो का जीरो फिर करोगे 27 जा 25 जा समझमारी बाते फिर करोगे 37 326 35 जा 15 फिर करोगे 5 से 55 जा 25 फिर करोगे 5 से 5 बन जा 5 तो 300 को कैसे break करना है दो factor में break करना है कि हमारे पास क्या जाए add करके 35 आना चीए ऐसे दो factor करने है तो मैंने क्या देखिए 22 जा 4 and 4 5 जा 4 5 जा कितना हो आपका 20 और अगला हो गया 3 5 जा 15 तो समझमा आगे कैसे इसके factor हमको करने है तो कोई तो ऐसे भी कर सकता है 22 जा 4 3 जा 12 और 55 जा 25 भी कर सकता है कोई ठीक है 25 लेकिन इनको फिर add करके क्या नहीं आएगा आपका 35 नहीं आएगा इसलिए आपको ऐसे बनाने पड़ते हैं तो यह होगे जिसके 20 प्लस 15 इसको हम लिख देंगे समझमारी बाते दीखिए तो 25a square आप इसको ऐसे रखेंगे माइनस है 35 को कैसे break करना है 20 प्लस 15 में break कर देंगे ए पीछे लिख दीजिए पीछे प्लस 12 संज मा गया इसके इंटू यहां करनी थी हमने 25 स्कॉर जैसा था वैसी लिख दिया यही जैसा था वैसी लिख दिया इसको ब्रेक कर दिया बीच वाले को ऐसे मिडिए तब को स्प्लिट कर दिया थी कया आपको कई बारी चीजे हमने वैसे बता रहे किया थी कि तेंटूटसाइब कितना तटा, 300 आथा ना, हमको दो ऐसे factor लिखने हैं, मैंने कहा कि यहांपे और यहांपे दो factor लिखने हैं फट्ट तटे कि 300 आ जाये तो मैंने क्या हो रहे हैं? 20 और 15 हो रहे हैं, ठीकर, 20 और 15, तो 20 थो 15 कितना अब 300 आ जाएगा, add करो तो यह हो गे इसके दो फेक्टर ठीक है वैसे माइनस है ना आगे तो माइनस कर सकते हो माइनस ये भी माइनस तो माइनस माइनस प्लस ही हो जाना है ठीक है ऐसे करके भी आप कर सकते हो या मैंने आपको दूसा तरीक है ये भी आपका तरीक है ठीक है जैसे आप कर सकते हो वैसा कीजिए, ठीक, तो दीखे, 25a square, अंदर माइनस का 20a माइनस प्लस, माइनस का 15 a प्लस 12, आप क्या बनते हैं, आपको पता, दो-दो के क्या बनते हैं, पेर बनते हैं, दो-दो के जोड़े बनते हैं, इनमें 5, 4 जा, 5, 4 जा बचा न, 20, 5, 4 जा, 24 बचा a भार है, ठीके, इनमें क्या common आ रहा है, common ऐसा लेना है कि अगले bracket में यही चीज बचनी चाहिए, मतलब यहां भी आपका यही आना चाहिए, ठीके, 5a minus 4 यह आना चाहिए, अगर किसी का यह नहीं आ रहा तो समझो, उसने कुछ common गलत ले रहा है, तो हम देख रहे हैं कि इन दोनों में, 12 और 15 में किसका divide जा सकता है, 3 का divide जा सकता है, किसका, 3 का, और negative भी लेना भार, क्यों लेना है negative भार, क्योंकि हमको 5a plus का चाहिए, 4 किसका चाहिए, minus का तो minus common लेने पर यह 15 वाला portion आपका plus का हो जाएगा, यह plus वाला किसका हो जाएगा minus का, देखिए, अंदर multiply किजिए 3, 5, 15, a, समझ मा आ गया minus, plus, minus, अगला minus, minus, plus, 3, 4, 12 तो बिल्कुल हमने common सही ले रखा है, तो इन में क्या common ले लिया minus का 3, अंदर यहाँ पर 3, 5, 15, यहाँ पर 4, यह plus का minus हो गया, minus का plus अब देखिए, इन दोनों को देखिए कि यह चीज़ दोनों में क्या आ रही है आपकी common आ रही है, ठीक है आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि 5A minus की आ रहा, common आ रहा न, ऐसे ठीक है, बचा क्या अगला, यहाँ बचा 5A, यहाँ बचा minus का 3A, ठीक है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं इनको थोड़ा आगे पीछे भी कर सकते हैं, अगर आप करना चाहें तो नहीं तो कोई जरूरत भी नहीं है ठीक है, इतने में ही बात बन जाएगे तो यह क्या है आपका, घ्यानगना यह था आपका एरिया, और मैंने कहा एरिया क्या होता है, रेक्टेंगल गार, क्या चला रेक्टेंगल चला है, रेक्टेंगल गार, एरिया ब्रित की जगा, बी की जगा ये वाला जगा, कौन? 5A-4 आगया, तो समझ मा आ गया, अच्छा, आगे पीछे करना जरूरी है, कोई जरूर नहीं है, अगर ऐसा भी रहेगा, तो length इसको भी मान चकते हैं, और breath इसको भी मान सकते हैं, कोई भी confused होने कि आपको जूरत नहीं है, ये दोनों चीज़े सही है, ठीके, तो length और breath आ गया, समझ में, सिदी सी बात है, quadratic, polynomial, उसको factorize करना, उसके solve करने है, factor करने है, ठीके, और ये length हो गया, ये breath हो गया, समझ मा आ गया, पहला पार्ट, अब करते हैं, इसका second part हम करते हैं, same as it is, इसकी first part के तरा हम इसका second part भी कर भी आपको quadratic polynomial दिख रहा है, second part में area, ठीके, area लिखी है, 35 y square plus 13 y minus 12, सब्सक्राइब बात है, तो 35 into 12 होगी तो कितना हैगा, 35 into 12 होता आपका, 35 into 12 से कर लो, 12 5 जा 60, carry 6, 12 3 जा, ठीके, 36 और 6 हो गया आपका कितना, 42, तो 420 आर आपका multiply करने के बार, इन दोनों को, 12 5 जा करेंगे, 60 का 0, carry 6, 12 3 जा 36, और 6 करेंगे 42, तो 420 आर आपका, समझमा गया, इन दोनों की multiply करने के बार, तो आपको 420 को, दो factor में क्या करना है, break करना है, यहाँ पे क्या आए, और यहाँ पे क्या आए, कि into करके आपका कितना आ जाए, 420 आ जाए, कितना जाए, 420 आ जाए, negative का, देखे, negative का है, एक तरीका ये भी है, अभी आपको simple आ भी में बता दूगा, ठीके, तो देखे, इनके factor क्या होने चाहिए, तो देखे, 420 के मैंने factor करने है, और ध्यान अगना उनको add करके कितना आना चाहिए, 13 आना चाहिए, समझमा गया बाते हैं, तो ऐसा हम को लेना है, तो देखे, 420 के factor आप करेंगे, ऐसे का लिजे, simple से बाद है, 2,2 जा 4, 2,1 जा 2,0 का 0, ठीक है, 2,1 जा 2,0, 2,5 जा 10, समझमा रही बाते हैं, यहां से आप होगा, किस से, 3 से, 3,3 जा 9, 3,5 जा 15, अब होगा, 5 से, 5,7 जा 35, और 7,1 जा 7, तो यह आगए जी factor हो होगा, इसके, 2,2 जा 4, 4,7 जा 28, और 3,5 जा कितना होगा, 15, ठीक है, 28 और 15 इसके factor होगा, 28 और 15 इसके क्या होगा, factor होगा, इनके समझमारी बाते हैं, और यहां पर देखे, minus में चीना हमको, तो यहां minus कर दीजिया, इसी को क्यों कर रहे हैं, तो कि अगर इन दोनों को हम add क 28 और minus 15 को अगर मैं add करूंगा, तो plus minus के हो जाएगा, minus हो जाएगा, आपका result कितना बचा, 30 नहीं बचा, तो कहने का मलग 13 को हम कैसे break कर सकते हैं, ऐसे break कर सकते हैं, 28 minus 15 ऐसे break इसको कर सकते हैं, तो एक तरीका तो यह है भई, ठीके, splitting the middle term, या मैं आपको कही बार बोलता हू कि आप simple सा तरीका याद रहिए, देखिए, 35 केंटो 12 से की, 420 आया, 420 आगे जी आपका, अभी मैंने आपको factor करके बताया, factor करके बताये किसके factor कैसे करें, तो आपको factor ऐसे करने हैं कि minus करके, 2 factor ऐसे करने कि minus करके क्या आ जाए, 13 आ जाए, तो 420 के factor किया, आपने कितना, 28 और दूसा कितना था आपका, 15 था, ठीक है, 28 और 15 आपने factor किया, तो दिखिए, 28 में से अगर आप 15 minus करेंगे, तो कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा, तो simple सा यह वाला तरीका आप याद रहिए, कि in कि इंटो कि इस से, यह आया, 420, 420 के ऐसे factor किजिए, कि minus करके 13 आ जाए, तो मैंने 28 इंटो 15 किया, अभी करके बताया आपको, तो 28 में से 15 minus करेंगे, तो कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा, ठीक, तो चलिए, करते हैं इसको आगे, क्या करेंगे, 35, 35 y square ऐसी रहेगा आपका, 13 को क्या लिख देंगे, मैंने का यह लिख देंगे, 28 minus का क्या लिख दें ठीक है, और भार y आएगा आपका, minus का 12 चलता रहेगा, यह भी ऐसी है, 13 को break कर दिया ऐसे है, और 12 को ऐसी लिख दिया, अब simple हो गया, आप आराम से calculation करेंगे, plus 28 y, plus minus, minus का 15 y, minus का 12, आप दो दो के क्या बना लेंगे, आप pair बना लेंगे, ठीक है, इन दोनों में कितने का table 28 तो 35 में 7 का, ठीक है, और y भी तो आरा common, y भी है, तो यहाँ 75 जा 35, यहाँ y स्कौर का y बचा, तो कि एक y भार ले लिया, plus का क्या बचेगा, 7, 4 जा 28, 4 जा 28, y भार है, ठीक, सम्झमारी बते, अब आपको बता है, जो इस bracket में आएगा, वही दूसरे bracket में भी आना सम्झमार गया, तो इनमें क्या common लेकि अंदर ये बच जाए, तो मैंने देखा, एक तो मुझे दोनों portion प्लस का चाहिए, यहाँ पे दोनों के दोनों minus है, तो minus common ले लेंगे हम, दूसरा 15 और 12 में कितने का table जा रहा है, 3 का table जा रहा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है common ले plus के, अंदर multiply करेंगे, यही चीज़ आनी चाहिए, मैंने का, ठीक, तो देखें, यह चीज़ दोनों में क्या गई जी आपकी, common आ गई, कौन, 5y प्लस 4, common आ गया, अंदर बचा, 7y-3 बचा, 7y-3, यह चीज़ common आ गई, मैंने का इनको आगे पीछे कर सकते हो, यह आप नही आपकी, length हो गया, यह, length का expression ही हो गया, बोलाता ना कि, expression दो, possible, जो possible है, तो possible यह भी है, length, और अगर आप यही पे छोड़ दोगे, तो length आपका यह भी कहलाएगा, तो इसलिए, इसलिए, possibility है, आगे breath, आपका जो breath आ जाएगा, वो क्या जाएगा, breath, breath हो जाएगा आपका य 5y प्लस 4, आप चाहे तो breath किसको भी दे सकते हैं, breath इसको भी दे सकते हैं, और length इसको भी लिख सकते हैं, आगे पीछे हो जाएगा, कोई problem नहीं है, ठीक है, तो यह आपका, हमने question number कौन से किया, 15 कर लिया, ठीक है, तो चलिए, note कर लिजिए